आज हम जानेंगे कि एक jain shravak को कौन-कौन से व्यवसाय या व्यापार धंधे नहीं करने चाहिए और क्यों नहीं करने चाहिए। तो जानते हैं उन पंद्रह karmadan ओं के बारे में जो एक shravak के लिए वर्जनीय है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक। पंद्रह karmadanों के नाम है अंगार कर्म, वन कर्म, सकटी कर्म, भाटी कर्म, स्फोट कर्म, दंत वाणिज्य, लाक्षा वाणिज्य, रस वाणिज्य, विष वाणिज्य, केश वाणिज्य, यंत्र वाणिज्य, निर्लांछन कर्म, दावाग्नि दापनिका कर्म, सर सरद्र हतडाग शोषणता कर्म, असतीजन पोषणता कर्म। सबसे पहले जानते हैं अंगार कर्म के बारे में। लकड़ियाँ जलाकर उनसे कोयले बनाकर बेचना और इस प्रकार की आजीविका चलाना। कोयलों के लिए संसार के उपकारी महान वृक्षों को काटा जाता है, फिर उन्हें जलाया जाता है। ऐसा करने में छह काय के जीवों की विराधना होती है। इतनी हिंसा करके भी आर्थिक लाभ बहुत थोड़ा होता है, धार्मिक धार्मिक लाभ तो होता ही नहीं है। वृक्षों से जो ऑक्सीजन या प्राणवायु मिल सकती थी वो बंद हो जाती है। वृक्ष काटने से नैसर्गिक सौंदर्य नष्ट हो जाता है। इसलिए जंगल इसलिए जंगल आदि खरीद कर या ठेके पर लेकर कोयले बनाना shravak के लिए निषिद्ध है। दूसरा है वन कर्म। इसका मतलब है बड़े-बड़े जंगलों का ठेका लेकर उनसे लकड़ी, बांस आदि काट कर बेचना। इस व्यवसाय से तात्कालिक लाभ क्रम एवं परंपरा से बहुत हानि होती है। इससे वनों का प्राकृतिक सौंदर्य नष्ट हो जाता है, वन्य जंतुओं का आधार छूट जाता है, वनाश्रित रहने वाले कई पंचेंद्रिय आदि त्रस जीवों का भी नाश हो जाता है। तीसरा है सकटी कर्म, यानी कार, बस आदि की बॉडी बनाना, रेलगाड़ी के डिब्बे बनाना, बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी, रथ, तांगा, रिक्शा आदि बनाना, बेचना, किराए पर देना आदि सब सकटी कर्म है। इस कार्य से पंचेंद्रिय जीवों को महान त्रास होता है, जो महापाप का कारण है। इसलिए shravak को ऐसा व्यवसाय करना निषिद्ध है। चौथा है भाटी कर्म, यानी टैक्सी, कार, ट्रक आदि भाड़े पर चलना या चलाना, गाड़ी, गाड़े आदि जो मनुष्यों और पशुओं द्वारा वहन किए जाने वाले वाहनों का निर्माण मुख्य है। भाड़ी कर्म में उन्हें किराए पर देना या ऊंट, घोड़े, भैंसे, गधे, खच्चर, बैल आदि रखकर उन्हें भाड़े पर देकर उनसे अपना धंधा चलाना मुख्य है। shravak अपने आश्रित पालतू पशुओं से मर्यादित बोझ तो उठवा सकता है, लेकिन बोझ ढोने के लिए पशुओं को दूसरों को भाड़े देना shravak के लिए निषिद्ध है, क्योंकि भाड़े पर लेने वाले लोगों में दया बहुत कम ही होती है। वे उन पर अत्यधिक बोझ लाद कर उन्हें बेरहमी से पीट पीट कर चलाते हैं या अत्यधिक काम लेते हैं। बदले में उन्हें खाने को बहुत थोड़ा देते हैं, कभी कभी तो उसकी भी लापरवाही कर जाते हैं। पांचवा है स्फोट कर्म, यानी बड़ी बड़ी खानों में पत्थर फोड़ने या खनिज पदार्थों को तोड़ने के लिए सुरंग बिछा दी जाती है, उनमें बारूद लगा दी जाती है, जिससे बहुत जोर का धमाका होता है। इस प्रकार के व्यवसाय को स्फोट कर्म कहते हैं। ऐसे विस्फोट से कभी कभी खानों में काम करने वाले मजदूर या बाहर खड़े अनजान लोग अपने प्राणों से हाथ धो बैठते हैं अथवा पत्थर, मिट्टी आदि को फोड़ने फुड़वाने का ठेका लेकर उस खनिज या पर्वतीय पदार्थ को बेचना और अपनी आजीविका चलाना भी स्फोट कर्म है। छठा है दंत वाणिज्य। हाथी के दांत लाने वाले लोगों से दांत खरीदकर बेचना दंत वाणिज्य है। हाथी के दांत निकालते समय प्राय उन्हें मारा जाता है, इसलिए दांत लाने वाले लोगों को ऑर्डर देकर दांत खरीदने और बेचने में परोक्ष रूप से पंचेंद्रिय हिंसा का महापाप लगता है, इसलिए ऐसा व्यापार त्याज्य माना गया है। दंत वाणिज्य में हड्डी, शंख, चमड़ी, सींग, नख आदि पशुओं के विविध अवयवों के वाणिज्य का भी समावेश हो जाता है, जो इसी प्रकार पंचेंद्रिय जीवों के वध से प्राप्त होते हैं। सातवां है लक वाणिज्य, यानी लक वाणिज्य का अर्थ है लाख का व्यवसाय। छत्तीसगढ़ में संबलपुर में इसकी विशेष खेती होती है। लाख निकालने में दो इंद्रिय दो इंद्रिय आदि त्रस जीवों का बहुत ही वध होता है, इसलिए ऐसा आत्महानिकारक व्यवसाय एक shravak के लिए वर्जनीय है। आठवां है रस वाणिज्य। रस वाणिज्य का अर्थ है मदिरा बनाने और बेचने का व्यवसाय करना।
जिन पदार्थों से मनुष्य की बुद्धि नष्ट हो जाती है, वो उन्मत्त हो जाता है, ऐसे नशीले पदार्थ शराब, भांग, ताड़ी, ब्रांडी, विस्की, अफीम, गांजा आदि बनाने और बेचने का धंधा करना, शराब का ठेका लेना आदि सब रस वाणिज्य के अंतर्गत आते हैं। नौवां है विष वाणिज्य, यानी अफीम, संकिया, पोटेशियम साइनाइड आदि जीवनाशक पदार्थों की गणना विष में की जाती है, जिनके सूंघने या खाने से मृत्यु हो जाती है। ऐसे विषैले पदार्थों का व्यवसाय विष वाणिज्य है, जो कि shravak के लिए त्याज्य है। विष वाणिज्य में सांप, बिच्छू आदि जहरीले जानवरों को मारकर उनका जहर निकालकर भी लिया जा सकता है और खेती में उपयोग होने वाले पेस्टिसाइड्स, रासायनिक खादें भी ग्रहण कर सकते हैं। दसवां है केस वाणिज्य, यानी केस का व्यापार। सुंदर केस वाली दासियों का क्रय विक्रय करना केस वाणिज्य से संबंधित है। प्राचीन काल में इस प्रकार से दास दासियों का क्रय क्रय विक्रय भारत में और भारत से बाहर भी होता था। shravak के लिए ये व्यापार इसलिए निंद्य या त्याज्य है क्योंकि दास दासियों को ऐसे क्रूर मालिकों को बेच दिया जाता था जो उनसे क्रूरता पूर्वक मनमाना पाप कृत्य, व्यभिचार आदि निंद्य कर्म करवाते थे, उन पर अमानुषिक अत्याचार करते थे। कन्या विक्रय, वर आदि विक्रय भी इसी कोटि के अंतर्गत क्रूरतापूर्ण व्यापार है। इसके अलावा भेड़, सुअर आदि पशुओं के बाल काटना और उनसे कंबल, पश्मीना शाल, नरम ब्रश आदि बनाने का व्यापार करना भी केस व्यापार है। ग्यारहवां है यंत्र वाणिज्य, यानी यंत्रों से पीड़न करने का, पीलने का धंधा करना यंत्र पीड़न कर्म है। प्राचीन काल में कोल्हू आदि यंत्रों से गन्ना या तिल पेल कर लोग आजीविका चलाते थे, किंतु इसमें बहुत से त्रस जीव मर जाते हैं। अपने खेत में पैदा होने वाले गन्ने कोल्हू से पेरना या तिलों से तेल निकालना या निकलवाना यंत्र पीड़न कर्म नहीं है, क्योंकि वो स्वयं कोई व्यापार नहीं करता है, अपने लिए निकलवाता है। वर्तमान में बड़ी बड़ी मिलों, कारखानों आदि में यंत्रों के द्वारा जो उत्पादन किया जाता है वो भी यंत्र पीड़न कर्म है। अथवा इसका वर्तमान युग सापेक्ष अर्थ ये भी हो सकता है कि जहाँ पर बड़े बड़े यंत्रों को लगाकर मनुष्यों के श्रम का शोषण किया जाता है, वहाँ यंत्र पीड़न कर्म है। इन बड़े बड़े यंत्रों के कारण भारत के गांवों के उद्योग चौपट हो गए। छोटे छोटे उद्योग धंधे वाले या शिल्पकार बेकार हो गए, उनका धंधा मारा गया। ये भी यंत्रवाद का अभिशाप है।
बारहवां है निर्लांछन कर्म, यानी पशुओं को नपुंसक करके आजीविका चलाना निर्लांछन कर्म है। ऐसे व्यवसाय से पशुओं को बहुत पीड़ा होती है, उनकी नस्ल भी खराब होती है, इसलिए shravak के लिए ऐसा व्यवसाय करना त्याज्य है। तेरहवां है दावाग्नि दापनिका कर्म। इसका अर्थ है वन में आग लगाने का ठेका लेना या व्यवसाय करना। भूमि साफ करने में श्रम न करना पड़े, इसलिए कई लोग जंगल में आग लगा देते हैं। इस प्रकार जंगल को जला देने से वनस्पति के आश्रित बहुत से त्रस जीव मर जाते हैं, इसलिए shravak के लिए ऐसा व्यवसाय निंदनीय और त्याज्य है। चौदहवां है सरहद तलाई शोषण शोषणता कर्म। इसका अर्थ है तालाब, झील, जलाशय आदि को सुखाना। कई लोग तालाब आदि को सुखाकर वहाँ की भूमि को कृषि योग्य बनाने के लिए व्यवसाय करते हैं। इस धंधे के कारण जल के और जल के आश्रित रहने वाले अनेक जीवों का वध हो जाता है, इसलिए ये व्यवसाय छोड़ने योग्य है। पंद्रहवां है असतीजन पोषणता कर्म, यानी उन असती कुल्टा या व्यभिचारिणी स्त्रियों को एक स्थान पर रखकर उनसे व्यभिचार कराकर व्यवसाय चलाना। ये एक प्रकार का वैश्या कर्म को प्रोत्साहन देने वाला निंद्य धंधा है। इस प्रकार की कमाई अत्यंत पापपूर्ण है। कई बार ऐसी कु ऐसी कुल्टाओं के गर्भ रह जाने पर वे गर्भ गिराकर भ्रूण हत्या कर देती है, इसलिए ये सर्वथा त्याज्य है। वर्तमान में कॉल गर्ल्स भी इसी श्रेणी के अंतर्गत आती है। तो ये पंद्रह प्रकार के महापाप कर्म के बंधन भूत व्यवसाय है। इस तरह के जितने भी महाहिंसक लोक निंद्य व्यापार है वे सब shravak के लिए छोड़ने योग्य है, त्याज्य है। तो ये थे पंद्रह karmadan जो एक jain shravak को कभी भी नहीं करने चाहिए। आज का प्रश्न है कि कौन से tirthankar वासुदेव बने, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर।